जै स्री कृष्णा राधे राधे जब बरकत ना हो जब लगे की लक्षमी रूट गई है या फिर घर में टेंसन जादा हो मुश्किले जादा हो और खुसियां कम हो रही हो लोग लगता है जैसे हमारे तरक्की से जलते हैं कई बार तो हस्ते खेलते परिबार को नजर लग जाती है और धन की स्थिती मजबूत जब होती है तो खुसियां रहती है लेकिन किसकी नजर लग गई कि सब कुछ समाफ अब पुझा पाट करने के बाद भी फायदा नहीं हो पा रहा है क्या यह गुरू के कमजोर होने का कारण है आज हम बात करेंगे हल्दी की हल्दी तो हर किसी के घर में होता है किचन की सान है हल्दी और बिना हल्दी का तो खाना भी नहीं बनता और ना है कोई सुब मंगल कारे हो सकते हैं क्योंकि हल्दी सगुन का प्रतीक माना जाता है और ऐसा सगुन जो नजर दोस से बुरी चीजों से आपकी रक्षा करता है तो हल्दी जहां खाने का स्वाद बढ़ाता है आपके स्वास्त के लिए भी बहुत लापकारी है इसकिन के लिए भी अच्छा होता है लेकिन आज हम आपको खास बाते बताएंगे जो तिस में आपकी कई परेसानियों को दूर करने का काम भी हल्दी करता है और हल्दी पीला वाला जो हल्दी है वो देव गुरू से संबन्द रखता है अब गुरू की कैसी भी परेसानी हो चाहे संतान संबन्दी हो धन संबन्दी मुस्किले हो पढ़ाई संबन्दी मुस्किले हो या पिर आपके करियर रोजगार संबन्दी मुस्किले हो महिलाओं के विवाह के समंदी कोई भी तकलीफ हो तो ये हल्दी बहुत काम का होता है जोतिस के अनुसार अगर आप रोज नहाने के पणी में एक चुटकी हल्दी डालकर नहाते हैं तो आपका बिवाह जल्दी होता है बुरी नजर के सिकार आप नहीं होते और करियर में सफलता भी मिलती है और यदि आप सुबा नहाने के बाद स्रीहरी के चर्णों में थोरा सा हल्दी लगा कर खुद के माथे पे कंट पे या फिर कलाई पे कहीं भी एक जगा तिलक करके घर से निकलते हैं तो आपके कारे बनने लगते हैं कारे सिद्धी होती है और अगर घर में जादा वास्तू दोस्तों तो यह हल्दी आपके घर के वास्तू दोस्त को भी दूर कर देता है हल्दी वैसे अगर आपका आप मान लेते हैं आपको किसी ने कहा है पीला पुखराच प करें तो यह भी पीला पुखराज के इतना ही फल देता है क्योंकि इसमें भी वही सारे गुन है आज हम बरकत के लिए मालक्ष्मी की क्रिपा पाने के लिए एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे जो आपके कीचन का हल्दी है वहीं पर इस प्रियोग को करें आपका भागे भी और बरकत भी होती चले जाएगी तो छोटा सा प्रियोग को करने के लिए आप ये कभी भी कर सकते हैं और किसी भी दिन कर सकते है अगर गुरुवार के दिन करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा नकात्मग उर्जा को नश्ठ करने के लिए हल्दी से ज्यादा अच्छा वरना जीवन में confusion की समस्या परिसान करेगी सही समय पर सही decision नहीं ले पाएंगे आप इसलिए हल्दी और नमक एक जगह मत रखिए अलग अलग रखिए अब यहाँ पर हल्दी रखा है थोरी दूरी पर नमक रखिए तो इस तरह से रखें और इसके साथ ही आज हम बात करेंगे कि हल्दी के डबे में ऐसा क्या रखें कि मालक्षमी आपके घर में ही रहे और साथ ही जीवन में बरकत होती रहे वैसे तो हल्दी आपके कीचन की ही हल्दी की बात करेंगे लेकिन एक बात हमेशा याद रखिएगा जो गुरुवार का दिन होता है ना चुकि गुरु का सम्मन्ध हल्दी से होता है तो इस दिन एक बात हमेशा याद रखे अगर आपका गुरु मजबूत हो या कमजोर हो लेकिन एक बात हमेशा याद रखेंगे जो खासकर महिलाएं हैं गुरुवार के दिन अपना सिर नहीं थोएंगी नहीं तो आपका गुरु कमजोर हो जाएगा और दामपत्ती जीवन में बहुत परिसानी आएगी इसलिए यहां पर पती और संतान की उन्नती भी माना जाता है रुख जाता है इसलिए महिलाओं को खास गुरुवार के दिन चाहे कुछ भी हो जाए बाल ना धोएं तो आज हम बात कर रहे हैं अपने कीचन के हल्दी के डब्बे में आप क्या डालें देखे वास्तु की दृष्टी से हल्दी बहुत महत्पूर्ड है अगर घर की नकात्मक उर्जाओं से आप बचना चाते हैं तो अब घर के बॉंडरी वाल पर अगर हल्दी से रेखा बना दी जाए तो घर में नकात्मक उर्जाओं प्रवेस ही नहीं कर पाता और हर कोई स्वस्त रहता है अब मान लेते हैं आप फ्लैट में रहते हैं आप बॉंडरी वाल में नहीं दे सकते हल्दी से रेखा खीच सकते तब क्या करेंगे तब अपने मुख्य दरवाजे पर घर के मुख्य दरवाजे जो है आपका में डूर यहां पर हल्दी से स्वस्तिक बना दीजे बाहर की तरफ से इस से आपके घर में नकात्मक सकतिया प्रवेस नहीं कर पाती अगर बिभा होने में बहुत परिसानी आ रहा हो या बैवाही जीवन में लग रहा हो जैसे अब सब खत् भगवान सुरी को एक लोटा जल में एक चुटकी हल्दी डालकर अरफित करें अगर आप चाहते हैं मालक्ष्मी की किरपा बनी रहे तब रभी बार का दिन छोड़कर बांकी के दिन आप जो सुरी भगवान के निमित जल अरफित करेंगे वो तुलसी के पेड़ में ही डाल लिएगा हल्दी वाला जल इससे आपकी तुलसी भी हरी भरी रहेगी और भगवान सुरी की किरपास से आपका गुरू भी मजबूत हो जाएगा कई बार क्या होता है मा लक्ष्मी को परसंद करने के लिए आप बहुत प्रयास करते हैं लेकिन मा है कि लगता है जैसे रूट गई है क्या करेंगे तब ऐसे में आप एक प्रयोक करें लगातार कुछ दिनों तक करें आपको लाब होगा अगर आपके आसपास आम का पत्ता है गाच है तो एक पत्ता ले आईए अब एक बरतन में पानी ले लें उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दें और इस आम के पत्ते के सहरे आप पूरे एक तो नकारतमक उर्जा को भगा देता है और दूसरा घर में खुसियां आती हैं धन बढ़ता है तो ये छोटा सा प्रयोग है लेकिन इसके फायदे आपको बहुत जल्दी मिलेंगे तो हल्दी में ऐसा माना जाता है दैबी गुन होते हैं दैबी गुन यानि ये बिलकुल एक भगवान का आसिरवाद लियावा ही होता है इसलिए आपने देखा होगा बिवाग के समय बरवधू को हल्दी अर्फित की जाती है ताकि तमाम परिसानियों से बाधाओं से बचाया जा सके तो हल्दी आपके जीवन में आपको सफलता दिलाने वाला सबसे मुख्य वस् अगर पेट समंदी समस्या हो खास कर जैसे आपका गुरू गडबड है पेट की बहुत परिसानी है तब आप नियमीत रूप से पास के किसी मंदिर में हल्दी का दान करें तो लाब होता है अब हम बात करते हैं आपके किचन की देखिए हमने टॉपिक रखा है कि अपने घर के किचन में हल्दी के डबबे में क्या डालें तो आपके जो घर में किचन में हल्दी का डबबा है उसमें एक तो आप सबसे पहली बात आप हल्दी के डबबे में 5-6 साबुत लाल मिर्च रख दीजिए याद रखिए 5-6 साबुत लाल मिर्च ऐसा करने से आपके घर में अ उपर असर ही नहीं करेगा और अगर खिसी नहीं किया है तो वापस उसके पास जला जाएगा आप हल्दी से अराम से खाना बनाईए और छोटा छोटा साबुत मिर्च लाल सुखावा देखकर उसमें डाल दीजेगा ये मिर्च अगर आप चाहे तो बाद में यूच कर सकते है खाने में कोई दिकत नहीं है लेकिन उसमें डाल कर रखे आप और आपके घर वाले सुरक्ष्ट बने रहेंगे और मस्तलाइब जीएंगे तो यह सिंपल प्रियोग है लेकिन भगवान स्री हरी और मा लक्षमी की परतीमा आपके घर में अगर है भगवान विश्णु मा लक पुरिया बना लें अपनी मनोकामना कहें और भगवान की तस्वीर के पिछे चिपा दें जब मनोकामना पूरी हो जाए तो तुलसी की मिट्टी में इसको डाल दीजिएगा हल्दी को कागज को कई फेक दीजिएगा साइड ऐसा करने से मनचाही मनोकामना पुर्ण होती है चा में संपन्नता आती है और हल्दी के माला से अगर आप मंद्र जब करें तो गुरू जल्दी आपका मजबूत होता है और जल्दी से उसका सुपल भी आपको मिलने लगता है दूसरा परियोग है अगर धन की बहुत मुश्किल है तो बुद्वार के दिन मा लक्षमी को चाव चावल के साथ दाने अरपित करें और अगले दिन यानि गुरूवार के दिन इस चावल के दाने को आप एक छोटा सा डिबी ले ले आपके घर में चोटा से डिबा किसी चीज का होगा कोई भी प्लास्टिक का कांच कोई भी है और उसमें थोड़ा से हल्दी डाले और उस ह वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें अपनों से सेर करें और कमेंट में हर हर महादेब चरू लिए धन्यवाद हम पिर बहुत